साथियों नमस्कार। आज के हमारे विशेष कार्यक्रम प्ले ट्रू में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट वसुंधरा बोस। तो साथियों, आज के कार्यक्रम में हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम विषय पर, और वो विषय है एंटी डोपिंग। दोस्तों, आजकल ये शब्द बहुत जाना पहचाना हो गया है, लेकिन आपको बता दें कि डोपिंग का मतलब चीटिंग या धोखाधड़ी है। ऐसी धोखाधड़ी जिसमें हम अपने प्रतिद्वंद्वी से आगे निकलने के लिए चीटिंग का रास्ता अपनाते हैं। और इसी विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ दो विशेषज्ञ मौजूद हैं। मैं स्वागत करना चाहूंगी प्रोफेसर राजेंद्र आर्या जी का, जो कि हैं head of the department of orthopaedics ABVIMS और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल के। साथ ही साथ मैं स्वागत करना चाहूंगी मिस चारू प्रज्ञा जी का, जो कि पेशे से एक वकील हैं और साथ ही मेंबर भी हैं एंटी डोपिंग डिसिप्लिनरी पैनल की। सर, मैम, आपका हमारे इस शो में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you very much. नमस्ते।
नमस्कार, thank you.
तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं TUE के बारे में और हमारे एक्सपर्ट्स आज हमें और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देंगे इस टॉपिक से रिलेटेड। प्रोफेसर राजेंद्र आर्या, मेरा आपसे पहला सवाल है कि Athletes को TUE के बारे में क्या चीज़ें क्लैरिफाई करनी चाहिए?
दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि TUE का संबंध स्पोर्ट्स में डोपिंग के साथ है। डोपिंग का मतलब होता है कि कोई भी ऐसी दवा या ऐसा कोई इलाज का तरीका हम इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी बीमारी, अपनी तकलीफ़ के लिए, जो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने बैन किया हुआ है। वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी एक संस्था है जो हर साल एक लिस्ट निकालती है इस तरह के केमिकल और मेथड्स की जो बैंड है, जिससे आपको दूसरे एथलीट के ऊपर फ़ायदा होता है ताकि आप अपना स्पोर्ट्स एक्टिविटी या अपने परफॉर्मेंस को एनहांस कर पाते हैं, वो डोपिंग कहलाती है।
जी।
TUE होता है थेराप्यूटिक यूज़ एग्जेम्पशन, एक सर्टिफिकेट होता है जो आपको अगर आप किसी तरह का इलाज कर रहे हैं किसी भी तकलीफ़ या बीमारी के लिए, आपको सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है उस स्पोर्ट्स में जाने से पहले, ताकि आप पर किसी तरह का ब्लेम ना लगे कि आपने वो दवा अपने परफॉर्मेंस को एनहांस करने के लिए इस्तेमाल किया है।
हम्म हम्म
सो थेराप्यूटिक यूज़ एग्जेम्पशन एक सर्टिफिकेट है जो नेशनल या इंटरनेशनल फेडरेशन या ऑर्गेनाइजेशन द्वारा प्रमाणित किया जाता है कि आप उस दवा का इस्तेमाल फेयरनेस के साथ कर रहे हैं, परमिशन के साथ कर रहे हैं।
जी जी, थैंक यू. और इसे ऑब्टेन करने का क्या प्रोसेस होता है डॉक्टर, आप हमें अगर ये बता सकें?
इसको आपको ऑब्टेन करने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि आप किस लेवल का आ, गेम खेल रहे हैं। हम बात करें नेशनल लेवल गेम खेलने के लिए जाना है तो हमें नेशनल एंटी डोपिंग ऑर्गेनाइजेशन या नाडा के पास जाना चाहिए।
जी।
इसके लिए नाडा की वेबसाइट दो तरीके हैं, या तो आप वेबसाइट के थ्रू जा सकते हैं, उसमें ऑनलाइन आप अप्लाई करेंगे, अपनी मेडिकल हिस्ट्री, अपने रिकॉर्ड, अपना दवाई या तरीका जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं जो आपको प्रिस्क्राइब्ड है।
हम्म हम्म
दूसरा तरीका है कि आप एप्लीकेशन फॉर्म वहाँ से डाउनलोड करें, उसको फिज़िकल फॉर्म में भर लें, उसके साथ पूरा अपना रिकॉर्ड, मेडिकल रिकॉर्ड डॉक्टर के साथ लिखाएँ। और इन सब चीज़ों के साथ एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि वाडा या नाडा की वेबसाइट पे पहले जा कर के आपको एक चेकलिस्ट दी हुई है और गाइडलाइन दी हुई है फिजिशियंस के लिए।
जी।
चेकलिस्ट मतलब आपको क्या क्या चीज़ें जमा करनी है उस फॉर्म के साथ और गाइडलाइन मतलब आपको क्या क्या चीज़ कैसे और किस तरह से सबमिट करना है।
हम्म हम्म
तो ये सारी चीज़ें समझने के बाद आप सारा फॉर्म भरने के बाद ऑनलाइन या ऑफलाइन आप जमा कर सकते हैं। इसके लिए और जानकारी लेने के लिए आप अपने कोच से बात कर सकते हैं, अपने टीम डॉक्टर से बात कर सकते हैं या फिर एंटी डोपिंग एजेंसी के साथ भी कांटेक्ट करके उनके ऑफिसर से भी आप मिलकर बात कर सकते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतनी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे लिसनर्स तक पहुंचाई। अब मेरा अगला क्वेश्चन है डॉक्टर चारू प्रज्ञा जी से। मैम, क्या आप हमें बता सकती हैं कि Athletes की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं जब बात आती है एंटी डोपिंग मेजर्स के बारे में?
तो शुरुआत यहाँ से करते हैं कि डोपिंग क्या होती है। डोपिंग को अगर हम साधारण भाषा में कहें तो मैं उसे चीटिंग कहूँगी। डोपिंग वो है कि हम कोई दवाई खा लें या कोई ऐसा पदार्थ खा लें या अपने शरीर में इंजेक्ट कर लें जिससे हमारा परफॉर्मेंस एनहांस हो जाता है।
जी।
आप ये मानिए कि अगर हमें 500 मीटर की रेस दौड़नी है और एक इंसान को 100 मीटर आगे खड़ा कर दिया है तो एक अनफेयर एडवांटेज जिससे उसको मिल रही है, तो कुछ दवाइयाँ खाने से भी ऐसी अनफेयर एडवांटेज मिलती है।
हम्म हम्म हम्म
आप में ताकत ज़्यादा आ जाएगी, आप कम थकेंगे, आपके शरीर का वजन जल्दी कम हो जाएगा, मसल मास बढ़ जाएगा। तो डोपिंग बेसिकली वो दवाइयाँ हैं जिससे हम अपने स्पोर्ट्स में बाकी लोगों के कंपैरिजन में बेहतर करते हैं क्योंकि हम चीटिंग कर रहे हैं।
हम्म
तो जहाँ पर जिम्मेदारियों की बात आती है वहाँ पर हमारे हक की भी बात आती है।
हम्म
तो अगर मैं एक कंपटीशन खेलने जाऊँ तो ये मेरा हक बनता है कि जो मेरे साथ उस कंपटीशन में आए हैं वो मेरे लेवल पे कम्पीट कर रहे हैं।
जी।
आपने कहानी तो सुनी होगी, अगर पेड़ चढ़ने का कंपटीशन है तो बंदर जीतेगा, मछली नहीं।
बिल्कुल।
और स्विमिंग का कंपटीशन है तो मछली जीतेगी, बंदर नहीं।
तो मछली जीतेगी, बंदर नहीं।
तो आ, हमारी कोशिश एंटी डोपिंग के ज़रिए से यही रहती है कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए सारे खिलाड़ियों को, और इस लेवल प्लेइंग फील्ड को देने के लिए हम सबकी भी कुछ जिम्मेदारी बनती है।
हम्म
हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने मुंह में जो भी डालें, चाहे वो खाना हो, चाहे वो दवाई हो, चाहे वो कोई इंजेक्शन हो, उसमें कोई ऐसा पदार्थ ना हो, कोई स्टेरॉइड्स ना हो, कोई दवाइयाँ ना हो जिसकी वजह से हम बाकी सारे खिलाड़ियों से आगे निकल जाएं चीटिंग करके।
जी। हम्म इस बात को यहाँ पे अंडरलाइन करने की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इसी के साथ मैम, अगर हम Athletes के rights की बात करें तो एंटी डोपिंग मेजर्स के हिसाब से ऐसे कौन से rights हैं जो Athletes को मालूम होने चाहिए?
जी, सबसे पहले तो जैसे मैंने कहा कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए।
जी।
अगर आपको और मुझको 500 मीटर दौड़ना है तो ऐसा नहीं हो सकता कि मैं 200 मीटर दौड़ूं और आप 500 मीटर दौड़ें।
हम्म। जी।
एक इक्वल फुटिंग पे हमारी शुरुआत होनी चाहिए।
जी।
दूसरी बात, अगर uh, कोई ऐसी uh, मेरी मेडिकल हिस्ट्री है या मेरा कोई बैकग्राउंड है जो मैं चाहती हूँ कि दुनिया में सबको पता ना चले या मैं किसी बीमारी के लिए अपना इलाज करवा रही हूँ, तो मेरे पास ये राइट है कि इस इन्फॉर्मेशन को पब्लिक ना किया जाए।
हम्म हम्म
मेरे पास ये राइट है कि कल को अगर मैं किसी डोपिंग के केस में फंस जाती हूँ तो मेरे पास एक वकील होगा जो मेरी मदद कर सकेगा, जो मुझे समझा सकेगा, मेरे पास एक गाइडेंस होगी। और अगर कोई ऑर्डर आपके खिलाफ पास होता है तो आपके पास फिर भी ये राइट है कि आप उसकी अपील में जा सकते हैं।
Thank you so much ma'am ये हमारे लिसनर्स के लिए एक बहुत ही बहुत ही आवश्यक इन्फॉर्मेशन थी जो अभी आपने और सर ने हमारे साथ साझा की। सर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि TUE की ज़रूरत किसे होती है और ये क्यों ज़रूरी होता है और इसे प्राप्त करने में कितना समय लगता है?
TUE की ज़रूरत उन सब खिलाड़ियों को है जो नेशनल लेवल या इंटरनेशनल लेवल में खेलना चाहते हैं। TUE अगर हम प्राप्त नहीं करते, टाइम से इन्फॉर्म नहीं करते, तो हम अगर डोप टेस्टिंग में पकड़े जाते हैं, अगर हमारी डोप टेस्ट पॉजिटिव आता है तो हम आ, हमारे पास उसके बारे में जवाब देने से पहले या उसमें फंसने से पहले अगर हम पहले अप्लाई कर देते हैं TUE के लिए, क्योंकि कुछ मेडिसिन, कुछ दवाइयाँ आपके इलाज के लिए ज़रूरी हैं और अगर वो दवाइयों के लिए आपको ये इंश्योर करना है कि जब आप डॉक्टर के पास जा रहे हुए हैं इलाज के लिए तो आप उनको पहले बताएँ कि आप नेशनल लेवल या इंटरनेशनल लेवल के खिलाड़ी हैं और जो भी इलाज आपको दिया जा रहा है वो उस प्रोहिबिटेड लिस्ट में नहीं है, और अगर है तो क्या उसका कोई सेफ़ ऑल्टरनेटिव है, और अगर सेफ़ ऑल्टरनेटिव है तो हम उस दवा को क्या अवॉइड कर सकते हैं।
जी। हम्म जी। हम्म जी। हम्म
अगर इन सब चीज़ों के बावजूद भी आपके फिजिशियन डिसाइड करते हैं कि आपको वो दवा या मेथड ज़रूरी है जो उस प्रोहिबिटेड लिस्ट में है और उसके बिना आपका इलाज अधूरा है, तो आप दवा इलाज इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आप नेशनल एजेंसी या इंटरनेशनल इवेंट जहां आप पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं उनको टाइम कम से कम एक महीना पहले आप ये डिक्लेयर करें कि आप ये दवा और ये मेथड इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि इस सारी प्रोसेस में करीब करीब कमेटी को, जो टी कमेटी है वो कुछ फिजिशियन लोग होते हैं उसमें, जो वाडा या नेशनल लेवल पे नाडा उनको कंस्टिट्यूट करती है, और वो कमेटी आपके सारे मेडिकल पेपर देखने के बाद डिसाइड करती है कि आपको टी एग्जेम्पशन दिया जाए या ना दिया जाए।
जी। हम्म हम्म जी। हम्म
सर, मैं भी कुछ पूछना चाह रही थी। अगर कहीं इमरजेंसी हो जाए, कोई एक्सीडेंट हो जाए या अर्जेंटली आपको किसी डॉक्टर को दवाई देनी पड़ जाए, तो आपके पास समय नहीं है TUE के लिए अप्लाई करने के लिए। इस कंडीशन में एक एथलीट क्या करे?
इन सब मामलों में अगर कोई इमरजेंसी होती है या ऐसी सिचुएशन आती है कि आपको तुरंत एक इलाज की ज़रूरत है तो जैसे हमने पहले बताया कि एथलीट कम से कम अपने डॉक्टर को डिक्लेयर करे कि मैं इस लेवल का एथलीट हूँ और कोई ऐसी दवा इलाज के लिए संभव है जो प्रोहिबिटेड लिस्ट में नहीं है तो उससे इलाज किया जाए। हावेवर अगर ऐसी दवा नहीं है और वो दवा आपकी इलाज के लिए ज़रूरी है तो आप इमरजेंसी में दवा लेने के बाद तुरंत अपनी इवेंट ऑर्गेनाइजेशन को जो नाडा या वाडा हो सकती है, इसको आपको इन्फॉर्म करना है और वो कमेटी बैठ के डिसाइड करेगी कि आपने जो अप्लाई जो दवा ली है या जो तरीका इस्तेमाल किया है उसके लिए एग्जेम्पशन दी जाए या ना दी जाए।
जी।
वो जवाब आने के बाद अगर वो आपके अगेंस्ट गया है तो भी आपके पास एक और मौका है कि आपको जो भी रिप्लाई आपको मिला है उस रिप्लाई में पूरे रीज़न दिए जाते हैं कि आपका TUE क्यों रिजेक्ट किया जा रहा है। उस रीज़न में शायद ये भी वजह हो सकती है कि आपके पेपर इनकम्प्लीट थे, हो सकता है आपने पूरे मेडिकल डॉक्यूमेंट ठीक से लगाए नहीं थे, तो आप दोबारा से सारे डॉक्यूमेंट लगा के दोबारा से नाडा या वाडा को सबमिट कर सकते हैं।
जी।
हावेवर अगर वो पेपर कंप्लीट थे फिर भी आपका रिजेक्ट हुआ है तो भी आप अपील में जा सकते हैं दोबारा से डिटेल के साथ।
हम्म, हम्म। मतलब ये चीज़ें हमें तब भी हेल्प कर सकती हैं कि किसी एथलीट से जाने अनजाने में डोपिंग से रिलेटेड कोई गलतियां ना हो जाएं।
एक चीज़ सिर्फ ऐड करना चाहता हूँ, जो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के एथलीट हैं उनसे ड्यूरिंग कंपटीशन और ऑफ कंपटीशन भी डोपिंग टेस्ट होते हैं।
जी।
अगर आप ऑफ कंपटीशन है और उस समय आपने कोई ऐसी दवा ली है जो इन कंपटीशन बैन है, ऐसा होता है कि वो दवा सिर्फ इन कंपटीशन और ऑफ कंपटीशन बैन होती है या दोनों में बैन होती है।
हम्म, हम्म। जी।
अगर दवाई इन कंपटीशन बैन है और आपने आपका टेस्ट ऑफ कंपटीशन हुआ है और आपकी वो दवा मिलती है तो आप रेट्रोएक्टिव TUE एग्जेम्पशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, थैंक यू. अ, मेरा अगला क्वेश्चन चारू मैम से है कि अ, एक खिलाड़ी को क्या-क्या जिम्मेदारियां निभानी पड़ती हैं?
जी, हमने ये तो डिस्कस कर लिया कि हर एक खिलाड़ी के पास कुछ अधिकार होते हैं और ये अधिकार क्या हैं, लेकिन अधिकार के साथ आती हैं जिम्मेदारियां।
जी।
तो हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी ये होती है कि एंटी डोपिंग के जो लॉज हैं, जो रूल्स हैं, हम उनका पूरा पूरा ध्यान रखें और किसी भी वजह से हम इन रूल्स को, इस कानून को ना तोड़ें।
जी। हम्म, हम्म।
हमारी ये भी जिम्मेदारी बनती है कि हम कुछ खाएं, कुछ पिएं, कोई दवाई लें, कोई इंजेक्शन लें, बीमारी में या सप्लीमेंट्स के तौर पर या अपनी ताकत बढ़ाने के लिए, तो इनमें से कोई भी चीज़ ऐसी ना हो जो एंटी डोपिंग के रूल्स में प्रोहिबिटेड हो, बैंड हो, अलाउड ना हो, इलीगल हो।
हम्म, हम्म।
हमारी ये भी जिम्मेदारी बनती है कि जब हमारे टेस्ट देने का समय आए, यूरिन टेस्ट होता है, ब्लड टेस्ट होता है, हम उस टेस्ट को अवॉइड ना करें, हम कोऑपरेट करें अथॉरिटीज़ के साथ।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
जब हमें कहा जाए कि आप यूरिन सैंपल दे दीजिए, हम वहाँ से चले ना जाएं, हम बहाने ना बनाएं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
एक बहुत ज़रूरी जिम्मेदारी हमारी ये भी है, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया, अगर हमें कोई बीमारी है, हमारा कोई इलाज चल रहा है, तो हम पहले ही पहले उस दवाई के लिए एक एग्जेम्पशन ले लें, एक TUE का सर्टिफिकेट ले लें।
हम्म। ये बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपने अभी हमारे लिसनर्स को दी।
एक क्वेश्चन चारू जी हम पूछना चाहेंगे कि ये सारी इन्फॉर्मेशन एथलीट को कहाँ से मिले? कोच, साथ खेलने वाले खिलाड़ी, टीम डॉक्टर या फिर नाडा की responsibility है कि सब खिलाड़ियों को बताया जाए।
डॉक्टर साहब, ये हम सबकी मिलकर जिम्मेदारी बनती है, एक खिलाड़ी की भी, खिलाड़ी के कोच की भी, फेडरेशन की भी और नाडा की भी, क्योंकि नाडा अपनी तरफ से बहुत सारे वर्कशॉप्स कंडक्ट करते रहते हैं। नाडा अपनी तरफ से आ, कोशिश ये करते हैं कि हर खिलाड़ी को छू पाएँ, उनको कम से कम बेसिक हम नॉलेज दे पाएँ। लेकिन आ, ये वही बात है जैसे अगर हम सड़क पे गाड़ी चला रहे हैं और रेड लाइट है और हम उस रेड लाइट को तोड़ के आगे बढ़ जाते हैं और कहते हैं सॉरी हमें तो पता ही नहीं था कि ऐसा कोई कानून है कि लाल बत्ती पर रुकना पड़ता है।
हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म।
इसी तरीके से हर खिलाड़ी की पूरी पूरी जिम्मेदारी बनती है कि वो ध्यान रखें डोपिंग के क्या रूल्स हैं, एंटी डोपिंग के क्या रेगुलेशंस हैं, और कल को पलट कर हमें ये ना कहें कि हमें पता ही नहीं था।
हम्म हम्म। जी, इसलिए अवेयर होना बहुत ज़रूरी है कि आपके क्या rights हैं, क्या responsibilities हैं और उसके मुताबिक आपको आगे का प्लान करना चाहिए।
एब्सोल्युटली.
<laughs> जी, इसी के साथ मैं धन्यवाद देना चाहूँगी प्रोफेसर राजेंद्र आर्य जी का और मिस चारू प्रज्ञा जी का, जिन्होंने अपना कीमती समय निकालकर हमारे शो में आकर हमारे लिसनर्स को इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी है। Thank you very much sir, thank you very much ma'am.
Thank you so much Vasundhara ji, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण कॉन्वर्सेशन था और मुझे बहुत खुशी है कि डॉक्टर साहब के साथ मुझे यहाँ आपके साथ बैठने का मौका मिला।
Thank you, thank you so much ma'am, we are pleased.
Thank you, thank you very much.
तो साथियों, अभी हमने विशेषज्ञों द्वारा सुनी ये चर्चा और हमने जाना कि थेरेप्यूटिक यूज एग्जेम्पशन और एंटी डोपिंग के प्रति अपने अधिकारों और अपने उत्तरदायित्व से खिलाड़ी मुंह नहीं मोड़ सकते हैं। उन्हें इससे संबंधित नियमों का अनुपालन करना ही चाहिए। हमारे साथ इस कार्यक्रम में बने रहने के लिए आप सभी लिसनर्स का बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आज हम सुन रहे थे एंटी डोपिंग पर यह विशेष चर्चा। ये कार्यक्रम नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी और CIET NCERT न्यू दिल्ली द्वारा प्रस्तुत किया गया है।